पर रोक लगाने की मांग की थी कोट्च ने इसके साथ ही उत्तरा खंड में भी जंगली सूर और हिमाचल में बंदर मारने की रोक की मांग ठुकरा दी है अंकित गुप्ता से बात करते हैं अंकित क्या कहा कोट्च ने इस फैसले को सुनाते हुए फिलाल यह कोई फैसला नहीं है लेकिन जो सुप्रीम कोट में याचक लगाई गया थी उसमें ये कहा गया है कि तीन अलग-अलग राज्यों ने अलग-अलग नोटिफिकेशन जारी किये है जिसमें बंदर नील गया और जंगली सूर को मारने की बात कही गई है तो आज जब सुप्रीम कोट पर इसमामले पर सुनवाई हुई तो सुप्रीम कोट ने जो इसमामले में याचका करता है लेकिन तब तक के लिए सुप्रीम कोट ने फिलहाल किसी भी नोटिफिकेशन पर रोक लगाने से इंकार कर दिया है शुक्रियां किताब का जानकारी के लिए याणिकी जो इजात याचिका एंजियो की तरफ से दाखिल की गई थी कि तुरंथ प्रभाव से रोक लगाई जाए उसको फिलहाल सुप्रीम कोट ने खारिच किया है